आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello friends, आज के क्वेश्चन में बोला गया है डिफाइन Fertilization। Fertilization क्या होता है हमें उसे डेफिनेशन से बताना है। तो बेसिकली अगर हम देखें तो Fertilization का ये मतलब होता है कि दो हैप्लॉइड गैमेट्स जो होते हैं उन दो हैप्लॉइड गैमेट्स का फ्यूज़न होना या फिर उन दो हैप्लॉइड गैमेट का यूनियन होना, तो उस प्रोसेस को हम बोलते हैं कि it is the process of Fertilization। और वो जो है, दो हैप्लॉइड गैमेट्स होते हैं वो कौन से होते हैं, तो वो होते हैं स्पर्मेटोजोआ एंड एक होता है ऊसाइट। मतलब ये जो होता है ये मेल गैमेट होता है और ऊसाइट जो होता है वो फीमेल गैमेट होता है। तो जब इन दोनों गैमेट्स का क्या हो जाता है, फ्यूज़न हो जाता है, उस चीज़ को हम बोलते हैं कि it is the process of Fertilization। Basically Fertilization को दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, एक होता है एक्सटर्नल Fertilization और एक होता है इंटरनल Fertilization। एक्सटर्नल Fertilization का ये मतलब होता है कि वो Fertilization जो फीमेल बॉडी के बाहर हो रहा हो, तो उस Fertilization को हम बोलते हैं कि it is a type of external Fertilization। Whereas internal Fertilization का वो मतलब होता है कि वो Fertilization जो फीमेल बॉडी के अंदर हो रहा हो, इनसाइड हो रहा हो, तो it is known as internal Fertilization।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।